laitrin को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। लैट्रिन से अगर आपका मतलब शौचालय से है, यानी कि जहाँ पर लोग शौच करने के लिए जाते हैं या शौच करने का जो घर होता है या कमरा होता है, तो उसको हम इंग्लिश में Toilet या lavatory कहते हैं। Toilet या lavatory. इसके अलावा जो मल होता है, यानी कि जो बचा हुआ खाना जो शरीर से बाहर निकल जाता है मल के रूप में, उसको stool कहा जाता है। तो कुछ लोग उसको भी लैट्रिन कह सकते हैं, इसलिए मैंने दोनों का मतलब आपको बता दिया है कि लैट्रिन मतलब अगर आप शौचालय यानी जिस जगह पर जाकर हम शौच करते हैं उसको Toilet या lavatory कह सकते हैं, और जो हम शौच करते हैं जो मल होता है उसको stool कहा जाता है। यानी जैसे आप कह सकते हैं the toilet is in the next room, यानी कि जो Toilet है वो अगले कमरे में है। या फिर आप कह सकते हैं she quickly went to the toilet, वह जल्दी से Toilet में चली गई।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।